अभी अभी Sushant Singh Rajput केस में खबर आई है। आप जानते हैं aaj tak और उस चैनल ने किस तरह की न्यूज़ दिखाई थी, किस तरह के उस चैनल पे इंटरव्यूज आए थे, आपको सब पता है, आप नहीं भूले हैं। उस चैनल को अब अपोलोजाइज करना पड़ेगा Sushant Singh Rajput केस के ऊपर, और जो वो अपोलॉजी करनी पड़ेगी वो प्राइम टाइम पे 8 बजे करनी पड़ेगी 23 अप्रैल को। तो आप सब अगर देखना चाहें तो जरूर देखना, 23 अप्रैल को 8 बजे आएगी। और वो क्या कह रही है अपॉलोजी कि न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी जो देखती है कि आपके स्टैंडर्ड्स क्या हैं न्यूज़ के ब्रॉडकास्ट करने के, उस अथॉरिटी ने रिव्यू पिटीशन aaj tak की डिसमिस करी है और कहा है ऑन एयर अपॉलोजी दी जाएगी। और जो बेसिक कारण है ऑन एयर अपॉलोजी देने का, वो ये कह रहे हैं दैट उसमें लिखा भी है क्या आप बोलेंगे, तो मतलब ये साफ-साफ कह भी दिया गया है क्या बोलेंगे। उसका जो मेन पार्ट है वो बता देता हूं मैं आपको। We had run certain tweets on Aaj Tak channel and wrongly reported the screenshots, calling them real and attributing them as the actor's last tweets. By doing so, we have violated clause 1 of the specific guidelines covering reportage relating to accuracy, which states that information should be gathered firsthand from more than one source if possible. If possible, reports received from news agencies should be attributed and where possible be verified. Allegations should be reported accurately as made, and errors of fact, errors of fact should be corrected at the earliest, giving sufficient prominence to the broadcast of the correct version. Further, उनको 1 लाख रुपए का फाइन भी लगाया था एन एनबीएसए ने, वो भी मेंटेन रखा गया है। तो फाइन भी होगा और साथ ही साथ आपको इन शब्दों में माफी मांगनी पड़ेगी। उनका जो चैलेंज था इनिशियल ऑर्डर को, वो रिजेक्ट हो गया है। और जैसे मैंने कहा कि जो रिपोर्टेज भी गलत जा रही थी उस समय उसने जो भी डैमेजेस किए हैं, धीरे धीरे जो सिस्टम अपने आप को क्लीन अप कर रहा है उसकी तरफ ये चीज आगे बढ़ रही है। तो मेन ऑर्डर भी आया और रिव्यू भी हटा दिया गया। तो 23 अप्रैल को 8 बजे, अनलेस कुछ और हो, ये अपॉलोजी दी जाएगी aaj tak के द्वारा।